Hi everyone, welcome back to my channel. So guys, how are you all? I hope you all are doing well. So so, अभी हमारे तीन एग्ज़ाम्स हो चुके हैं एंड अभी नेक्स्ट टारगेट जो है वो है IBPS PO and ये बैंकिंग का मेजर एग्ज़ाम है जिसका हम सभी वेट करते रहते हैं। तो सबसे पहले मेरी एग्ज़ाम डेट का मैं आपको बता देती हूँ। तो मेरा जो एग्ज़ाम है वो नाइनटीन को फ़र्स्ट शिफ्ट में है जो आठ बजे से स्टार्ट है। आठ बजे रिपोर्टिंग टाइम है इसका। एंड सीरियसली पिछले वन एंड हाफ़ मंथ से ना कुछ भी प्री का नहीं किया है, सिर्फ़ मेंस की ही प्रिपरेशन चल रही है क्योंकि बैक टू बैक मेंस थे तो उसी सब की प्रिपरेशन चल रही है, प्री का कोई मॉक भी नहीं लगाया है मैंने। तो अभी बहुत कम टाइम हमारे पास बचा हुआ है तो इस टाइम में मेरा क्या रूटीन रहेगा वो भी मैं आपको बता देती हूँ। एंड यस गाइस, कल ही मेरा सब्सक्रिप्शन जो है टेक्स्ट बुक का वो एक्सपायर हो गया था एंड लकीली क्या हुआ, अभी ऑफर भी ऑन गोइंग है तो मैंने तुरंत परचेज कर लिया क्योंकि फिर बाद में क्या होता है कि अभी तो काफ़ी कम प्राइस में पास प्रो मिल रहा है और बाद में जब हम विदाउट ऑफ़र लेते हैं तो सेवन हंड्रेड तक इसका प्राइस चला जाता है, तो इसीलिए मैंने तुरंत परचेज कर लिया था। एंड अगर आपको भी चाहिए तो ये बेस्ट चांस है क्योंकि काफ़ी कम प्राइस अभी चल रहा है। And also you can get extra twelve percent off after applying my code D A ten और you can go through the link given in description box. तो अगर आपको नीड है तो आप चेक कर लेना। तो अभी जितने दिन बचे हैं, फाइव डेज़ हैं हमारे पास, तो इसमें मैं क्या करने वाली, सिर्फ मॉक टेस्ट ही मैं दूंगी, बाकी कुछ करने की नीड नहीं है क्योंकि प्रिपरेशन तो है ही। अभी पिछले जितने भी प्री हुए हैं वो सारे मेरे हो गए थे, तो इससे इतना तो पता चलता है कि प्रिपरेशन मेरी काफ़ी अच्छी हो रखी है, प्री की कॉन्फिडेंस भी है मुझे। बस क्या है ना कि एक जो प्री का फ्लो होता है वो स्पीड जो होती है और वो जो प्री का एक होता है ना कि जल्दी जल्दी अटेम्प्ट करना, क्वेश्चन चूज़ करना, तो वो सब उसमें जाने के लिए मतलब मॉक टेस्ट ज़रूरी है कि आप मॉक टेस्ट से प्रिपरेशन करो। तो अभी मैं लास्ट के डेज़ में एटलीस्ट सोच रही हूँ कि फिफ्टीन मॉक मैं अटेम्प्ट करूँ ताकि एक मतलब वो लेवल मेरा मेंटेन हो जाए और एग्ज़ाम में मुझे प्रॉब्लम ना हो। बाकी वो लोग जो बिगिनर हैं, इन काफ़ी टाइम से मॉक दे रहे हैं, उनके लिए मेरा सजेशन यही है कि आप अपने मॉक को एनालाइज करो, क्योंकि वहीं से आपको समझ में आएगा कि अगर आपको किसी पर्टिकुलर सेक्शन में प्रॉब्लम आ रही है या फिर किसी पर्टिकुलर टॉपिक में प्रॉब्लम आ रही है तो वो आपको एनालिसिस से समझ में आएगा। उसके बाद आप क्या कर सकते हो कि जहाँ भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, जिस भी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम आ रही है, उसकी आप सेपरेट प्रैक्टिस करो। एंड सेपरेट प्रैक्टिस के लिए आप जो सोर्स यूज़ कर सकते हो वो चैप्टर टेस्ट यूज़ कर सकते हो कि जिस टॉपिक पे भी आपको मतलब करनी है प्रिपरेशन तो उसका आप चैप्टर टेस्ट लगा सकते हो। टेक्स्ट बुक पे भी काफ़ी सारे चैप्टर टेस्ट आपको मिल जाएंगे। दूसरा, आप क्विजेज भी लगा सकते हो, फ्री क्विजेज भी बहुत सारे मिल जाते हैं, तो वहाँ से आप कर सकते हो। बाकी एक चीज़, अगर आपको किसी सेक्शन में दिक्कत आ रही है, जैसे क्वांट में स्पेशली मैंने सुना है कि जैसे स्पीड नहीं आती, क्वेश्चन कम अटेम्प्ट होते हैं, तो उसके लिए बेस्ट जो है वो है सेक्शनल टेस्ट कि आप जितना हो सके अभी लास्ट टाइम में सेक्शनल टेस्ट लगाओ पार्टिकुलर सेक्शन के, वो कोई भी सेक्शन हो सकता है। अगर आपको रीजनिंग में प्रॉब्लम है, क्वांट में है या फिर इंग्लिश में हो रही है आपको, तो उसके आप सेक्शनल टेस्ट लगाओ, उससे आपकी काफ़ी हेल्प होगी, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। और हाँ, अभी ये लाइव टेस्ट भी चल रहा है IBPS PO का, तो ये भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो और ये तो सभी के लिए फ्री है, अगर किसी के पास सब्सक्रिप्शन है नहीं है तो सारे लोग इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। और मैं भी नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करूँगी कि अपना जो इस लाइव मॉक का स्कोर आएगा वो मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। So okay guys, I will see you in my next video. Till then take care, bye.